नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Himindia education YouTube channel पे। दोस्तों, Himindia education एक बार फिर से आपके लिए JOB अपडेट लेके आया है और इस बार जो हमारे JOB अपडेट रहेंगे वो सताईस अट्ठाईस जनवरी से रिलेटेड रहेंगे। तो देखते हैं इस वीडियो में कि सताईस और अट्ठाईस जनवरी को हिमाचल प्रदेश में कहाँ कहाँ पे विभिन्न कैंडिडेटों के लिए जो VANCANCIES ओपन हुई है। तो सबसे पहले नोटिफिकेशन के साथ स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो नोटिफिकेशन है वो SJVN लिमिटेड हिमाचल प्रदेश के द्वारा निकाली गई है और इसमें जो ये नोटिफिकेशन सताईस जनवरी को है, जो इसको अप्लाई करने की लास्ट डेट रहेगी वो सताईस फरवरी रहेगी। तो इसमें जो है दोस्तों ऑफिस असिस्टेंट की वैकेंसीज निकाली गई है, कुक की वैकेंसी है, ड्राइवर की वैकेंसी है और टेंडर की वैकेंसीज है। कुल मिला के टोटल इसमें सेवेंटी टू वैकेंसीज निकाली गई है, जिसमें कि असिस्टेंट की ट्वेंटी फाइव और कुक कम हाउस कीपर की फिफ्टीन, जूनियर ड्राइवर की सात और ऑफिस बॉय यानी कि टेंडर की ट्वेंटी फाइव वैकेंसीज निकली गई है। तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो असिस्टेंट के लिए इसमें ग्रेजुएशन आपके पास होनी चाहिए, प्लस वन ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए और वन ईयर का कोर्स आपके पास, सॉरी वन ईयर कोर्स होना चाहिए आपका कंप्यूटर एप्लीकेशन में और पाँच साल का आपके पास ऑफिस एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेशन का एक्सपीरियंस होना आपके पास ज़रूरी रहेगा, तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। कुक की बात की जाए तो कुक के लिए आपके पास फोर ईयर एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है और रिकॉग्नाइज सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास एन सी वी टी कुकिंग का, और या फिर आप लिटरेट होने चाहिए विद आपके पास ट्वेल्व ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इनमें से कोई भी कंडीशन आप फुलफिल करते हैं तो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तीसरी जो वैकेंसी है वो ड्राइवर की है, जिसमें सात वैकेंसी है। इसमें आपके पास मिडिल पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, साथ में साथों साथ आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, including attending to minor repair and maintenance problem. जो आप माइनर रिपेयर हो और मेंटेनेंस प्रॉब्लम हो उसको आप खुद ही सॉर्ट आउट कर सके। अगली जो वैकेंसी है वो अटेंडेंट की है। अटेंडेंट के लिए टेंथ पास मांगी गई है, साथ में पाँच साल का अटेंडेंट का एक्सपीरियंस आपके पास होना ज़रूरी रहेगा। इस एक्सपीरियंस में आपके पास एक्सपीरियंस ज़रूरी होगा, तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकेंगे। और अपर एज जो इन पोस्टों के लिए रखी गई है वो थर्टी एट ईयर्स रखी गई है। आपकी थर्टी एट ईयर्स से कम कम पोस्ट आपकी एज होगी तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकेंगे। सैलरी स्ट्रक्चर की बात की जाए तो ऑफिस बॉय के लिए बत्तीस हज़ार सैलरी रखी गई है। बाकी जो अदर वैकेंसीज रहेगी उनमें thirty eight thousand per month आपको सैलरी दी जाएगी और रेमुनरेशन जो आपको ई पी एफ जो अवेलेबल होगा, जो भी एज पर स्टेटस चल रहा होगा उस वक्त। तो इसके लिए आप हिमाचल प्रदेश में अब आप देख सकते हैं कि अलग अलग वैकेंसीज है, जो इसका जो अब रोस्टर वाइज वैकेंसीज़ है वो आप इस वक्त स्क्रीन में देख सकते हैं। अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारी website W W W him dash India dot com से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और इसको अप्लाई करने का लिंक भी जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है SJVN आपको वहीं मिलेगा, वहीं से आप इस पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें पहले आपका रिटन टेस्ट होगा, रिटन टेस्ट के बाद ही आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा इंटरव्यू या नेक्स्ट प्रोसेस के लिए।
तो आप इसमें इस वक्त सिलेबस भी देख सकते हैं कि क्या आपको इस वक्त सिलेबस इस एग्ज़ाम में पूछा जाएगा। अब अलग इंपॉर्टेंट कुछ और पॉइंट्स की बात कर चलते हैं कि फ़ीस स्ट्रक्चर की बात की जाए तो फ़ीस जो है इसमें जनरल ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी के लिए टू हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है, प्लस आपका जी एस टी लगेगा इसमें एटीन परसेंट और S C S T P W D के लिए इसमें कोई किसी प्रकार की फ़ीस जो इनसे नहीं ली जाएगी। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट का link W W W S J V N dot nic dot in है, जहाँ से आप इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये हमारा सबसे पहले जो दोस्तों अपडेट था, लास्ट डेट आप याद रखेंगे सताईस फरवरी रहेगी इसको अप्लाई करने की। दूसरी वैकेंसी की तरफ चलते हैं। दूसरी वैकेंसी जो है वो teaching से रिलेटेड है। हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर ज़िले में डिप्टी डायरेक्टर ऑफिस एलिमेंट्री के द्वारा जो है हमीरपुर में बैच वाइज drawing मास्टर की काउंसलिंग कंडक्ट होने जा रही है और ये जो काउंसलिंग है सतारह फरवरी को ग्यारह बजे कंडक्ट करवाई जाएगी, जिसमें कि टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात की जाए तो नंबर ऑफ पोस्ट इसमें दो रहेगी। जनरल विजुअल इम्पेयर्ड के लिए एक रहेगी, जनरल मल्टी डिसेबिलिटी के लिए भी एक पोस्ट रहेगी और इसकी जो इंटरव्यू है आपकी सतारह फरवरी को रहेगी। तो जो भी कैंडिडेट इस पोस्ट को के लिए एलिजिबल है, सताईस एक तारीख तक इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हो चुके हैं, तो इस पोस्ट को आप मतलब ऑनलाइन इस पोस्ट के लिए आप काउंसलिंग जो है सतारह फरवरी को हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर ज़िले में डिप्टी डायरेक्टर ऑफिस में आप अटेंड कर सकते हैं। इनके द्वारा एक बायोडाटा फॉर्म भी ये दिया गया है। ये बायोडाटा फॉर्म और इसकी पूरी वेबसाइट, पूरी नोटिफिकेशन की कॉपी आपको हमारी वेबसाइट से W W W him dash India dot com से मिल जाएगी। वहाँ से आप इस बायोडाटा फॉर्म को डाउनलोड करेंगे और इसको फिल करके अपने साथ काउंसलिंग के डेट हमीरपुर में लेके जाएंगे। तो अब तीसरी वैकेंसी की तरफ चलते हैं। तीसरी जो नोटिफिकेशन है दोस्तों, ये भी अट्ठाईस फरवरी ही इसमें क्लोजिंग डेट है और इसमें जो है मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रिकल, सिविल विभिन्न प्रकार के विभागों के लिए जो है अप्रेंटिसशिप का मौका दिया जा रहा है SJVN की तरफ से। तो आप इसमें टोटल 175 जो है degree होल्डरों के लिए है अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी और दूसरी जो टेक्नीशियन diploma होल्डर के लिए 100 वैकेंसीज है और आईटीआई के लिए 125 वैकेंसीज निकाली गई है। तो कुल मिला के आप देख सकते हैं कि कितनी VANCANCIES SJVN के द्वारा degree, diploma और आईटीआई के लिए निकाली गई है। अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो अट्ठाईस फरवरी से पहले पहले आप इनकी official website W W W S J B N dot nic dot in से अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जो है स्टाइफन दिया जाएगा ग्रेजुएशन ग्रेजुएट कैंडिडेट को ten thousand per month, diploma वालों को एट एट हज़ार आठ हज़ार पर मंथ और आईटीआई वालों को सात हज़ार पर मंथ इसमें अप्रेंटिसशिप दी जाएगी। लेकिन इनका जो एक्सपीरियंस रहता है दोस्तों बड़ा ही वैल्यूएबल रहता है। तो अगर आप फ्रेश कैंडिडेट हैं, आप अप्रेंटिसशिप के लिए देख रहे हैं तो आप SJVN में अप्लाई ज़रूर करें। तो अप्लाई करने का लिंक भी आपको इस वक्त हम लोग स्क्रीन में दिखा दे रहे हैं, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। हंड्रेड रुपये इसके लिए फ़ीस रखी गई है अप्लाई करने की। एक फरवरी से ये फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे और अट्ठाईस फरवरी तक इसको भरा जाएगा। अब अगली जॉब अपडेट की तरफ चलते हैं। अगला जो जॉब अपडेट रहेगा वो आईआईटी मंडी से रिलेटेड रहेगा, जहां पे btech सिविल इंजीनियर प्लस और आपके पास एमटेक भी होनी चाहिए जो टेक्निकल इंजीनियरिंग में या फिर इससे रिलेटेड एरिया में, तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो आपको सैलरी दी जाएगी वो thirty one thousand per month दी जाएगी।
जो आपकी ज्वाइनिंग होगी वो एज सून एज पॉसिबल करवाएंगे ये आईआईटी मंडी वाले और ड्यूरेशन जो है इसको ट्वेल्व मंथ के लिए रखा जा रहा है। अगर उसके बाद आपकी फर्दर सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस को देखते हुए ही इसको एक्सटेंड किया जाएगा। अप्लाई करने के लिए इनके द्वारा एक गूगल लिंक दिया गया है, तो छः फरवरी से पहले पहले आप इस गूगल लिंक के माध्यम से इनके लिए इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वैकेंसी थी जो सताईस और अट्ठाईस जनवरी को हिमाचल प्रदेश में निकली थी। जैसे ही हमें और जॉब अपडेट मिलेंगे हम लोग वो भी आपके लिए लेके आते रहेंगे। इन सब की पीडीएफ आप हमारी वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं अगर इसमें आप कोई एक्स्ट्रा चीज़ रीड करना चाहते हैं। तो हम लोग डेली आपके लिए जॉब अपडेट लेके आ रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल बटन ऑन रखें ताकि आपको भी जो हमारे डेली जॉब अपडेट है वो इन टाइम पहुंचते रहे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching Himindia education.